Good morning SIDDHI HINDI online classes में आपका स्वागत है। कल मैंने आपको बताया था व्यवहार को कैसे पहचानना है। व्यवहार को पहचानोगे तो ही उसकी दो असर दे पाओगे। तो यहाँ पर व्यवहार को पहचानना है, पहचानोगे तो फिर आपको समझ में आएगा क्या आ, रोकड़ व्यवहार है या उधार। अगर उधार व्यवहार है तो कौन सा संबंध उपस्थित होगा, देने का और लेने का। और व्यवहार रोकड़ है तो आने, रोकड़ आएगी या तो रोकड़ जाएगी। इस तरह से दो उपस्थित होंगे। तो आपको ये देखना है ये व्यवहार रोकड़ होगा तो क्या होगा, या तो रोकड़ आएगी या तो रोकड़ जाएगी। और अगर उधार व्यवहार होगा तो क्या होगा, या तो व्यक्ति लेने वाला हो, क्योंकि रोकड़ आती जाती नहीं, या तो लेने वाला होगा या तो व्यक्ति देने वाला या तो लेने वाला, बराबर है। तो व्यवहार को पहचानोगे तो आप एंट्री दे पाओगे, असर ढूंढ पाओगे। तो व्यवहार को पहचानने के मैंने कल आपको तरीके बताए, आज हम दो असर देखते क्या हो रही है। तो ये मनोज ने बीस हजार रोकड़ लाकर व्यवसाय प्रारंभ किया। पहले तो व्यवहारों को पहचानो, रोकड़ शब्द है तो व्यवहार रोकड़ है। अब आप देखो रोकड़ आ रही है कि जा रही, तो रोकड़ आ रही है, कहाँ से आ रही है, मालिक ला रहा है। जब भी मालिक लाता है क्या बन जाती है, पूंजी। हमने पहला लेसन देखा था जिसमें पूंजी हमने देखा था, ये वाला धनदाता का मालिक जो भी देता है तब वो क्या बन जाती है, पूंजी। ठीक है, तो व्यवसाय में क्या हुआ, पूंजी आई। देखो रोकड़ आती है, रोकड़ खाता, मालिक रोकड़ लाता है तो पूंजी खाता, दो असर हुई। चालीस हजार स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में भर कर, भर शब्द आया तो यह व्यवहार क्या है, रोकड़। अब रोकड़ आ रही कि जा रही है, हमने भरे हैं, ये हम है, जो भी व्यवहार बनाने वाले व्यक्ति हम है, हमने भरे, कहाँ भरे, बैंक में। तो रोकड़ आ रही कि जा रही है, तो जा रही है। तो देखो क्या है, रोकड़ जाती है, कहाँ गई, बैंक में। बैंक कौन हुआ, लेने वाला। तो बैंक लेने वाली है, उसने हमारी रोकड़ ली और हम देने वाले क्योंकि हमारी रोकड़ गई, तो दो असर। मनोज ने तीन हजार का माल भारती बहन के पास से खरीदा। भारती बहन ना व्यक्ति का नाम आया, व्यवहार उधार है। उधार है तो कौन सा संबंध होगा, लेने वाला और देने वाला, या तो खरीदी या तो बिक्री। ठीक है, तो मनोज ने भारती बहन, मनोज कौन है, तो जो ये व्यवहार बना रहे, हम मनोज है, मालिक है वो कौन है, मनोज। तो मनोज, हम, हम ये नहीं लिखेंगे मैंने बुक्स बे, बेची, ऐसा नहीं लिखेंगे। मैं क्या, हम क्या लिखेंगे, मैंने राम को बुक बेची, तो हमने जिसको बेचा उसका नाम। मैंने माल खरीदा तो मिथिला ने माल खरीदा, ऐसे नहीं लिखेंगे।
तो क्या लिखेंगे? हमने शाम से माल खरीदा, वो हमने वाले का नाम लिखेंगे, अपनी बुक में हम अपना नाम लिखेंगे नहीं तो हम कौन है अभी सवाल के लिए? मनोज। तो मनोज ने क्या किया है? भारती बहन के पास से माल खरीदा। पहले तो व्यवहार उधार है तो लेने और देने का संबंध होगा, तो भारती बहन के साथ कौन सा हो रहा है? खरीदा, तो भारती बहन कौन है? देने वाली, ठीक है। और हमारे पास क्या हो रहा है? माल वो दे रही है तो हम क्या है? लेने वाले। तो लेने वाले हम क्या ले रहे हैं? माल आ रहा है, आ रहा है तो क्या हुआ? खरीदी। तो माल आता है, खरीद खाता कहाँ से आया? भारती बहन के पास से। भारती बहन कौन हुई? देने वाली, क्योंकि व्यवहार रोकड़ नहीं है। जब भी व्यवहार रोकड़ होगा एक असर रोकड़ को होगी, या तो आएगी या तो जाएगी। लेकिन उधार होगा तो एक असर व्यक्ति के नाम को होगी, या तो अभी मैंने बताया ना, या तो देने वाला या तो लेने वाला। मनोज ने पाँच हजार का माल विपुल को बेचा। मनोज तो इग्नोर करो, विपुल व्यवहार उधार है तो व्यक्ति को असर होगी, या तो वो लेने वाला या तो वो देने। विपुल को बेचा तो वो कौन है? लेने वाला। विपुल के खाते को असर होगी, देखो लेने वाला। उसने क्या लिया? माल, तो हमारे पास से माल गया। फिर क्या है? माल नकद बेचा, नकद शब्द है तो आ रही है तो जा रही, रोकड़, रोकड़ आ रही है, बेचा तो रोकड़ आ रही है और माल जाता है, बेचा से माल जाता है। फर्नीचर खरीदा, यहाँ पर रोकड़ शब्द नहीं है, व्यक्ति का नाम भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, तो ये व्यवहार भी क्या है? रोकड़। फर्नीचर खरीदा तो रोकड़ आ रही कि जा रही? फर्नीचर खरीदने में पैसे जाते हैं तो रोकड़ जाती है। कहाँ गई? फर्नीचर आया और रोकड़ गई, बराबर। फिर क्या है? कमीशन चुकाया, चुकाया शब्द है तो रोकड़ आ रही कि जा रही? जा रही, रोकड़ जा रही। कहाँ गई? खर्च में, तो कमीशन खर्च हुआ और रोकड़ गई। विपुल ने 200 का माल वापस किया, विपुल का नाम आया, व्यवहार उधार है, तो विपुल ने हमको वापस किया, क्या वापस किया? माल आ रहा है, माल आ रहा है, जो आपने बेचा था वो आ रहा है, तो आए तो उधार, माल आ रहा है। कहाँ से आया? विपुल के पास से। वो कौन है? देने वाला, वो हमें माल देने वाला हुआ। ये रहा देखो, माल वापस आता है, बिक्री वापसी, और विपुल देने वाला है, इसलिए विपुल के खाते को असर होगी। मनोज ने डेढ़ सौ का माल भारती बहन को वापस किया, वापस किया, मनोज तो हमें उसको इग्नोर करो, वापस किया तो माल जा रहा है, हम वापस करें तो माल जा रहा है, जाए जा रहा है, कहाँ गया? भारती बहन के पास। भारती बहन को हमने दिया तो वो कौन है? लेने वाली। भारती बहन को असर होगी और माल जा रहा है, दो असर। भारती बहन को हमने चेक दिया, चेक व्यवहार रोकड़ है, रोकड़ आ रही कि जा रही? दिया तो रोकड़ जा रही है, पर रोकड़ के बदले क्या नाम लिखेंगे? बैंक। एक असर, रोकड़ कहाँ गई? बैंक ने चेक, हमने चेक दिया बैंक का, तो बैंक में से पैसे चले गए, कहाँ गए? भारती बहन के पास। वो कौन है? लेने वाले, और हम कौन है? देने वाले। पर हमने क्या दिया? चेक, तो हमारे पास से चेक जा रहा है और भारती बहन के पास चेक आ रहा है। विपुल ने अड़तालीस सौ का चेक दिया, उसने हमको चेक दिया तो चेक आया, तो रोकड़ आ रही है, चेक आया, रोकड़ यानी बैंक, ये बैंक से जुड़ा हुआ है, चेक आ रहा है। कहाँ से आया? विपुल के पास से। विपुल कौन है? देने वाला। इस तरह से दो असर आपको पहचानने, इसको मैं डीप में आपको बाद में बताऊंगी, अभी मैंने सिर्फ समझाया है, फिर लिख कर आपको समझाऊंगी। तो इस तरह से आपको दो व्यवहार पहचानने, तो इसके लिए आपको खास याद करना है। कल जो मैंने बताया था व्यवहार को पहचानने के तरीके, उसको बराबर याद कर लो, वो तरीके आपको समझ में आए तो एक असर तो हमेशा रोकड़ होगी तो रोकड़ फिक्स होगी, या तो व्यक्ति का नाम। तो दो में से एक असर तो आपको हमेशा मिल गई, तो आपको ढूंढनी पड़ेगी बाकी दूसरी वाली असर। एक असर तो मिल गई अगर पहचानना आ गया तो, बराबर है। तो इस तरह से आपको व्यवहार को पहचानना आना चाहिए, तो ही आप ये दो एंट्री सीख पाओगे। दो एंट्री के बाद आप बना पाओगे रोज नामचा।